इस पहले हमारे पूरी शिक्षाफ प्रनाली का, पूरे सिस्टम का, हमारे पॉसस का और सबसे जादा हमारे अगमिशन प्रोसेस का. सीवीटी का एकदम जो हमारी उपर जो इंपक्त था जो हम पहले से हमको मालूमी था कि कमर्शलाइजेशन यह जो कोचिंग मार्च चलाएगी और जो दबे वे तपके हैं वो तो पूरी तरह से बाहर हो जाएंगे महिलाएं भी बड़ी तरह से बाहर होई हैं हम लोने आकड़े जो बार-बार कई अकबारों में भी आये हैं और यूनिवर्स्टी ने कोई भी इसके उपर तवज्जों नहीं दिया कि महिलाओं का जो पर प्रोपॉर्शन था वो एक तिहाई गिर गया इतने लाखों चात्रों के भविश्य का सवाल है तो लोग अगर अपने लिए लड़ना नहीं सीखेंगे तो आप लड़ाई को आउट्सॉर्स कितने दिन कर सकते हैं यह देखना पड़ेगा लेकिन हमें उमीद है कि धीरे धीरे और लोग भी इससे जुड़ेंगे जो पहले वक्ताओं ने कहा है उसमें मुझे बहुत कुछ जोड़ना नहीं है मैं डेली उनिवरस्टी में मैंने 42 साल पढ़ाया और इतना बुरा हाल हमारी पूरी शिक्षा प्रनाली का पूरे सिस्टम का हमारे कौसस का और सबसे जादा हमारे एड्मिशन प्रोसेस का मैंन करके उनको आप एड्मिशन में यूज कीजिए बारवी के रिजल्ट को वो कोशिश कभी नहीं की गई जो पूरी दुनिया में होती है एक अलग से के सेंट्रलाइज टेस्ट होगा उसी कौम कर लेंगे यह भी नहीं कि हम लोग कोई अपना सेंट्रलाइस टेस्ट करने की को करें जबके सारे एक्सपर्ट तो आपके यूनिवर्स्टी में ही हैं सीवी टी का एक दम जो हमारी उपर जो इंपक्त था जो हम पहले से हमको मालूमी था कि कमर्शिलाइजेशन यह जो कोचिंग मांच्या चलाएगी और जो दबे वे तबके हैं वो तो पूरी तरह से बाह हो जाएंगे महिलाएं भी बड़ी तरह से बाहर होई हैं हम लोंने आकड़े जो बार-बार कई अकबारों में भी आये हैं और यूनिवर्स्टी ने कोई भी इसके उपर तवज्जों नहीं दिया कि महिलाओं का जो प्रोपॉर्शन था वो एक तिहाई गिर गिर गया पहले कि किस तरह से जो हमारे यूनिवर्स्टी में हर इलाके से हिंदुस्तान के हर इलाके से स्टूडन्स आते थे मैंने अपने एक्स्पिरिंस में देखा कि मेरे क्लास में मैं मैंतेमाटिक्स पढ़ाती हूं सरफ तीन स्टेट्स के बच्चे आए पहले सीवीटी के बाद वो थ इसकी वज़े थी एक बंगाली नहीं एक साउथ इंगेंड नहीं एक भी नौत इस्टन नहीं ओडिया नहीं सरफ तीन स्टेट्स है सारे बच्चे जब क्रिस्टन कम्यूनिटी से हमारे 50% क्रिस्टन होते हैं तो हमने सोचा चलिए अब डाइवर्सिटी आएगी